नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत है। तो दोस्तों, वायु परिवहन चल रहा था, जिसमें हमने वायु परिवहन जो है <clears throat> तीन प्रकार देखे थे, जिसमें पहले हमने चर्चा कर ली थी आपके हवाई पट्टी के बारे में। तो अब इसके बाद में हम <clears throat> हवाई पट्टी के बाद हम चर्चा करेंगे आपके सैन्य हवाई अड्डों के बारे में। हवाई के पट्टी के बाद हम जो चर्चा करने वाले हैं वो आपके सैन्य हवाई अड्डे, राजस्थान में सैन्य हवाई अड्डे, ठीक है। किसकी चर्चा करेंगे हम? सैन्य हवाई अड्डों की। तो अगर से हम सैन्य हवाई अड्डों की बात करें तो इसमें वे हवाई अड्डे होते हैं, सैन्य हवाई अड्डे होते क्या हैं, पहले तो हम इसकी चर्चा करेंगे। जो सैन्य हवाई अड्डे होते हैं ये वे हवाई अड्डे होते हैं जिनका संचालन जो है वो आपके कौन करते हैं, वायु सेवा या वायुसेना करती है, ठीक है। कौन करती है? वायुसेना करती है। जिनका संचालन जो है वो कौन करती है? आपके वायुसेना करती है। वो कौन से हवाई अड्डे कहलाते हैं? तो सैन्य हवाई अड्डे कहलाते हैं। जैसे राजस्थान में अगर बात करें तो <clears throat> सैन्य हवाई अड्डे कितने हैं? तो राजस्थान में चार सैन्य हवाई अड्डे हैं, जिनको हम जो कौन कौन से क्षेत्र में हैं उनकी चर्चा करेंगे अब हम। तो राजस्थान में जो चार सैन्य हवाई अड्डे हैं तो उनमें जो मुख्य रूप से नाम आता है आपके, सबसे पहला जो हवाई अड्डा है वो बीकानेर के अंदर है, जिसका नाम है नाल हवाई अड्डा, ठीक है। कौन सा हवाई अड्डा है? नाल हवाई अड्डा, ठीक है। कौन सा है? नाल हवाई अड्डा। और नाल हवाई अड्डा आपके कहाँ है? बीकानेर के अंदर है। तो नाल हवाई अड्डा आपके कौन से क्षेत्र में है? तो बीकानेर में है। दूसरा है आपके जैसलमेर में ही है, जिसका नाम क्या है? जैसलमेर हवाई अड्डा, जैसलमेर हवाई अड्डा, ठीक है। दूसरा कौन सा है? जैसलमेर हवाई अड्डा। तीसरा आपके श्री गंगानगर के अंदर है, जिसका नाम है सूरतगढ़ हवाई अड्डा। कौन सा है? सूरतगढ़ हवाई अड्डा। कौन से जिले में आता है? तो गंगानगर जिले में आता है। कौन सा हवाई अड्डा? सूरतगढ़ हवाई अड्डा। चौथा है उत्तरलाई हवाई अड्डा, और ये उत्तरलाई हवाई अड्डा जो है बाड़मेर में है। कौन सा है? उत्तरलाई हवाई अड्डा, ठीक है। कौन सा? उत्तरलाई हवाई अड्डा। और ये उत्तरलाई हवाई अड्डा जो है कौन से क्षेत्र में है? बाड़मेर में है। तो राजस्थान के अंदर कितने हवाई सैन्य जो है हवाई अड्डे हैं? तो चार हैं, जिनमें पहला आता है आपके नाल हवाई अड्डा, दूसरा है आपके कौन सा? तो <clears throat> Jaisalmer हवाई अड्डा, तीसरा सूरतगढ़ हवाई अड्डा श्री गंगानगर में है ये, ठीक है। चौथा है उत्तरलाई हवाई अड्डा, जो कि कहाँ है? तो ये है आपके बाड़मेर में है, ठीक है। उत्तरलाई हवाई अड्डा कहाँ है? बाड़मेर में है। एक चीज़ ध्यान रखना, जो नाल हवाई अड्डा है, ये नाल हवाई अड्डा एशिया का सबसे बड़ा ये जो है एशिया का सबसे बड़ा, ठीक है, सबसे बड़ा भूमिगत हवाई अड्डा है, ध्यान रखना इसका, ठीक है। एशिया का सबसे बड़ा भूमिगत हवाई अड्डा जो है वो कौन सा है आपके? नाल हवाई अड्डा है। तो वेरी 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 इंपॉर्टेंट, इस चीज़ का आप ध्यान रखना भी एशिया का सबसे बड़ा जो भूमिगत हवाई अड्डा है वो कौन सा है? नाल हवाई अड्डा है, ठीक है। उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी के आसपास जब भारत पाक के मध्य जब युद्ध हुआ था तो उस समय इसे भूमिगत किया गया था, क्योंकि उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन के युद्ध में जो है चीन ने क्या किया था, भारत के <clears throat> जो हवाई अड्डे हैं उनको ही अपना निशाना बनाया था, ठीक है। इसीलिए उन्नीस सौ पैंसठ के अंदर जो है हमारे भारतीय सेना ने किसको महत्व दिया था, इन्हीं हवाई अड्डों को महत्व दिया था। अब इसके बाद में सैन्य हवाई अड्डे के बाद बात आती है आपके नागरिक हवाई अड्डे, ठीक है। राजस्थान में नागरिक हवाई अड्डे, कौन से हवाई अड्डे? नागरिक हवाई अड्डे, ठीक है। और इन नागरिक हवाई अड्डों का जो संचालन है, ठीक है, वो जो है संचालन भारतीय विमानन पतन प्राधिकरण करता है, विमानन पतन प्राधिकरण करता है, ठीक है। तो नागरिक हवाई अड्डों का संचालन कौन करता है? तो भारतीय विमानन पतन प्राधिकरण करता है। और वर्तमान में राजस्थान के अंदर जो है पाँच नागरिक हवाई अड्डे हैं। कितने नागरिक हवाई अड्डे हैं? पाँच। राजस्थान में वर्तमान में कितने नागरिक हवाई अड्डे हैं? तो पाँच नागरिक हवाई अड्डे हैं, ठीक है। इनको भी हम जो है मैप में ही लिखेंगे। तो नागरिक हवाई अड्डों में बात करें, ठीक है, जिसमें सबसे पहले जो आपके आता है सांगानेर हवाई अड्डा कहाँ है? जयपुर में है। कौन सा है? सांगानेर। और सांगानेर कहाँ है आपके? जयपुर में है, ठीक है। दूसरा जो है आपके महाराणा प्रताप हवाई अड्डा उदयपुर में है। कौन सा? महाराणा प्रताप हवाई अड्डा कहाँ है? उदयपुर में है। और तीसरा जो है आपके रातानाडा हवाई अड्डा जो है जोधपुर में है। कौन सा? सॉरी यहाँ, चलो कोई बात नहीं, रातानाडा हवाई अड्डा, रातानाडा हवाई अड्डा जो है वो कहाँ है? तो रातानाडा आपके जोधपुर में है। चौथा है कोटा हवाई अड्डा, कौन सा? कोटा हवाई अड्डा। और पांचवा है अजमेर में जो स्थित है जिसका नाम है किशनगढ़ हवाई अड्डा, ठीक है, किशनगढ़ हवाई अड्डा। तो राजस्थान में कुल कितने <clears throat> नागरिक हवाई अड्डे हैं? तो पांच है। पहला सांगानेर, ठीक है, दूसरा महाराणा प्रताप, तीसरा रातानाडा, चौथा कोटा और पांचवा कौन सा है? किशनगढ़ हवाई अड्डा है। तो ये पांच जो है राजस्थान के, राजस्थान में कौन से हवाई अड्डे हैं? तो नागरिक हवाई अड्डे हैं। तो पांचों ही आपको याद रखने हैं। अब मैं आपको बताऊंगा इनसे संबंधित कुछ प्रश्न बनने वाले हैं, जैसे सांगानेर से संबंधित कुछ प्रश्न बनने वाले हैं कि ये राजस्थान का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, एक तो मैं यहाँ आगे लिख देता हूँ आपके सामने, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ किसकी, सांगानेर की। सांगानेर जो है वो राजस्थान का, पहली बात तो क्या ध्यान रखना है, राजस्थान का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय, राजस्थान का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, कौन सा है? तो सांगानेर है, ठीक है। और ये जो है यहाँ दुबई के लिए जो है, कहाँ के लिए? दुबई के लिए सन 2004 में पहली अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन सेवा प्रारंभ की गई थी। दुबई के लिए 2004 में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन सेवा प्रारंभ की गई थी। कौन सी सेवा? वायु परिवहन सेवा जो है प्रारंभ की गई थी, ठीक है। और जो आपके दूसरा है महाराणा प्रताप हवाई अड्डा, कौन सा? महाराणा प्रताप हवाई अड्डा जो है डबोक उदयपुर, कहाँ है? डबोक उदयपुर में है ये, हाँ उदयपुर में, डबोक उदयपुर में है ये, ठीक है। तो ये जो दूसरा आपके महाराणा प्रताप हवाई अड्डा है, ये राजस्थान का दूसरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, राजस्थान का दूसरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। ये चीज़ भी आप ध्यान रखना भी, राजस्थान का दूसरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पूछे तो कौन सा है? महाराणा प्रताप, ठीक है। और तीसरी बात, जो किशनगढ़ है, किशनगढ़ आपके जो हवाई अड्डा है वो अजमेर में है और राजस्थान का प्रथम कांच से निर्मित, किससे निर्मित? कांच से निर्मित हवाई अड्डा है। राजस्थान का प्रथम कांच से निर्मित हवाई अड्डा है, जहां से किशनगढ़ से जो है, कहाँ से? किशनगढ़ से, ये एलडीसी में प्रश्न आया था अभी सर्वप्रथम किशनगढ़ से उड़ान कहाँ के लिए भरी गई थी, तो ये चीज़ भी ध्यान रखना। ये पहले जो है कहाँ के लिए? अहमदाबाद, ठीक है, और अहमदाबाद, दिल्ली, और तीसरा स्थान कौन सा है? हैदराबाद। वर्तमान में जो है इन तीन स्थानों पर ही जो है किशनगढ़ से वायु परिवहन सेवा संचालित है। तीन स्थानों, मतलब पहला जो है अहमदाबाद है, दूसरा दिल्ली, तीसरा कौन सा है? हैदराबाद, ठीक है। तो वायु सेवा उपलब्ध है इन तीन स्थानों के लिए ही किशनगढ़ से, अहमदाबाद, दिल्ली और हैदराबाद के लिए। और एक चीज़, एक प्रश्न जो आता है वो आपके आता है राजस्थान का प्रथम ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा, ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट या हवाई अड्डा, ठीक है। तो राजस्थान का प्रथम ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट जो है वो कहाँ स्थापित किया जा रहा है? नीमराणा। और नीमराणा कहाँ है? आपके अलवर में है, ठीक है। कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो नीमराणा, और नीमराणा कहाँ है? अलवर में। और ये जो नीमराणा अलवर में जो स्थापित किया जा रहा है, तो ये एक तो जापान और दूसरा डी एम आई सी अर्थात Delhi Mumbai industry of corporation, Delhi Mumbai industry of corporation, और तीसरा जो है आपके भारतीय विमानन पतन प्राधिकरण, भारतीय विमानन पतन प्राधिकरण के सहयोग से बनाया जा रहा है, ठीक है ना। ये इनके तीनों के क्या है, सहयोग से बनाया जा रहा है। कौन कौन सा? नीमराणा, अलवर जो हवाई अड्डा है, किस किस के? Japan, D M I C, D M I C Delhi Mumbai industry of corporation और भारतीय विमानन पतन प्राधिकरण के सहयोग से बनाया जा रहा है। अब बात आती है अभी ग्रीन फील्ड क्या है, ठीक है। तो ग्रीन फील्ड वो है, वो हवाई अड्डे होते हैं जहां पर एक तो उनका निर्माण जो है शुरू से किया जा रहा है, अर्थात न्यू निर्माण है, और साथ में वो क्या है कि पर्यावरण के अनुकूल बनाए जा रहे हैं, वो क्या कहलाते हैं? ग्रीन फील्ड कहलाते हैं, ठीक है। निर्माण शुरू से और पर्यावरण के अनुकूल बनाए जाते हैं। एक होता है आपके ब्लू फील्ड, कौन सा होता है? ब्लू फील्ड। ये इसका क्या होता है, एक तरह से पुनर्निर्माण होता है या फिर इसका क्या किया जाता है, विस्तार किया जाता है। वो कौन सा होता है? ब्लू फील्ड होता है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आप ध्यान रखना, एक तो आपके कौन सी है तो ग्रीन फील्ड की है और एक आपके ब्लू फील्ड है, ठीक है, दोनों आप ध्यान रखना। तो अब इसके बाद में अगर हम चर्चा करें तो <clears throat> ये तो आपका हो गया वायु परिवहन, ठीक है। अब चार पांच लाइनें रेल परिवहन की है, वो भी अपने साथ में ही पढ़ लेते हैं। रेल सेवा, तो वायु सेवा अगर आप एक बार फिर से देखना चाहो तो सैन्य हवाई अड्डे आपके सामने है, ये रहे, नागरिक हवाई अड्डे हैं, ठीक है। इसके बाद में आपने ये देखा था थोड़े बहुत ये जो इनके बारे में प्रश्न बन रहे थे या आज तक बने हुए हैं, ठीक है। और ग्रीन फील्ड के बात बात करें तो ये ग्रीन फील्ड इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना आ सकता है आपके पेपर में। तो इसके बाद में अगर हम चर्चा करें तो किसकी, तो नाम आता है रेल सेवा या रेल परिवहन, ठीक है, रेल परिवहन। जो रेल परिवहन है तो सबसे पहली बात तो भारत में रेल परिवहन का प्रारंभ जो है वो कब किया गया था, तो आपके यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि आप याद भी रखना। तो भारत में पहला प्रश्न क्या बनेगा, भारत में रेल परिवहन का प्रारंभ, रेल परिवहन का प्रारंभ। तो भारत में जो रेल परिवहन का प्रारंभ है वो लगभग 16 अप्रैल अठारह सौ तिरासी ईस्वी को, ठीक है। तो उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड डलहौजी। कौन थे? लॉर्ड डलहौजी, या वाइसराय कौन थे? लॉर्ड डलहौजी, ठीक है। के शासनकाल में कहाँ से कहाँ तक, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में कहाँ से कहाँ तक, तो मुंबई से थाने के बीच में, कहाँ से कहाँ के मध्य, मुंबई से थाने के मध्य लगभग आपके चौंतीस किलोमीटर या फिर सटीक आंकड़ा मैं बताऊं तो तैंतीस पॉइंट आठ एक किलोमीटर जो है वो रेल चलाकर किया गया था, ठीक है। जो भारत में रेल परिवहन का जो प्रारंभ है 16 अप्रैल अठारह सौ तिरासी को लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में मुंबई से ठाणे के बीच में तैंतीस पॉइंट आठ एक किलोमीटर रेल सेवा प्रारंभ की गई थी। अगर अब हम बात करें राजस्थान की, राजस्थान में रेल सेवा, ठीक है, तो राजस्थान में अगर रेल सेवा की बात करें तो राजस्थान में जो है अप्रैल अठारह ईस्वी को उस समय आपके जयपुर शासक थे, जयपुर के महाराजा थे राम सिंह द्वितीय, राम सिंह द्वितीय। इसके शासनकाल के अंदर आगरा फोर्ट टू, कहाँ से? आगरा फोर्ट टू बांदीकुई, ठीक है, बांदीकुई के मध्य कितने किलोमीटर? 36 किलोमीटर रेल सेवा प्रारंभ की गई थी, ठीक है। आगरा से लेकर बांदीकुई के मध्य 36 किलोमीटर रेल चलाकर किया गया था। अभी राजस्थान में रेल सेवा अप्रैल अठारह सौ चौहत्तर में जयपुर राम सिंह द्वितीय के शासनकाल में आगरा फोर्ट से बांदीकुई के मध्य जो है 36 किलोमीटर रेल चलाकर किया गया था। और वर्तमान में अगर बात करें राजस्थान में, ठीक है, यहाँ से प्रश्न बन सकता है अभी वर्तमान में राजस्थान में रेल मार्गों की कुल लंबाई कितनी है? तो वर्तमान में राजस्थान में जो है रेल मार्गों की कुल लंबाई, वर्तमान में राजस्थान में रेल मार्गों की जो कुल लंबाई है वो लगभग पाँच हज़ार नौ सौ उनतीस किलोमीटर है। कितनी है? पाँच हज़ार नौ सौ उनतीस किलोमीटर है वर्तमान में राजस्थान में किसकी? रेल मार्गों की जो कुल लंबाई है, ठीक है। और ये जो है ये भारत के कुल रेल मार्ग का, भारत के कुल रेल मार्ग का आठ पॉइंट छः छः प्रतिशत है। ये चीज़ ध्यान रखना भी, भारत के कुल रेल मार्ग का आठ पॉइंट छः छः प्रतिशत है। और राजस्थान में रेल परिवहन जो है वो तीन प्रकार का है, ठीक है। राजस्थान में रेल परिवहन जो है कितने प्रकार का है? तीन प्रकार का है। और तीन प्रकार में बात करें तो पहली है आपकी कौन सी? ब्रॉडगेज। कौन सी? ब्रॉडगेज। इसका जो है राजस्थान में प्रतिशत है वो आपके आठ दो बयासी प्रतिशत, बयासी पॉइंट नौ दो प्रतिशत है, ठीक है, बयासी पॉइंट नौ दो प्रतिशत है। दूसरा है आपके कौन सा? मीटर गेज। और ये जो मीटर गेज है इसका राजस्थान में प्रतिशत लगभग पंद्रह पॉइंट छः जीरो प्रतिशत है। और तीसरी कौन सी है? नैरो गेज, ठीक है, नैरो गेज। और नैरो गेज जो है वो एक पॉइंट चार आठ प्रतिशत राजस्थान में संचालित होती है। टोटल हो जाएंगे आपके सौ परसेंट, ठीक है। और नैरो गेज तो राजस्थान के एक ही जिले में है, आपके कौन से जिले में है, इसका संबंध कौन से जिले से है? तो धौलपुर जिले से है, ठीक है। ये चीज़ भी ध्यान रखना कि नैरो गेज का संबंध राजस्थान के कौन से जिले से है, तो धौलपुर जिले से है, ठीक है। ब्रॉड गेज, मीटर गेज और नैरो गेज भी राजस्थान में टोटल कितनी है, रेल मार्गों की लंबाई कितनी है? पाँच हज़ार नौ सौ उनतीस, जो भारत के कितने आठ पॉइंट छः छः प्रतिशत पर है। और राजस्थान में कितने प्रकार के रेल? तीन। ब्रॉड गेज कितने प्रतिशत में है ये? बयासी पॉइंट नौ दो प्रतिशत में है। मीटर गेज पंद्रह पॉइंट छः जीरो प्रतिशत में और नैरो गेज एक पॉइंट चार आठ प्रतिशत में है, ठीक है। और प्रशासनिक दृष्टि से बात करें भी आपके प्रश्न आ सकता है यहाँ पर कि प्रशासनिक दृष्टि से।
प्रशासनिक दृष्टि से राजस्थान में कितने रेलवे जोन है? तो राजस्थान में एक ही रेलवे जोन है, ठीक है। राजस्थान में कितने रेलवे जोन है? एक ही रेलवे जोन है जिसका नाम है उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम रेलवे, ठीक है। राजस्थान में एक ही रेलवे जोन है जो कौन सा है? उत्तर पश्चिम रेलवे है, ठीक है। और इस उत्तर पश्चिम रेलवे जो है इसका मुख्यालय जो है वो कहाँ है? आपके जयपुर में है, ठीक है। उत्तर पश्चिम रेलवे का मुख्यालय पूछे तो कहाँ है? जयपुर में है, ठीक है। और राजस्थान में कितने रेलवे मंडल है? रेलवे मंडल पूछे तो राजस्थान में रेलवे मंडलों की संख्या कितनी है? पाँच है। राजस्थान में कितने रेलवे मंडल है? पाँच हैं, ठीक है। और ये जो पाँच रेलवे मंडल है उनको मैं आपको यहाँ पर नाम बता देता हूँ भी, राजस्थान में जो पाँच रेलवे मंडल है वो आपके कौन से हैं, ठीक है। तो ये हमारा राजस्थान, इसमें जो है पाँच रेलवे मंडलों में जो मुख्यतः बात आती है तो एक तो आपके है कौन सा? जयपुर, ठीक है। दूसरा है आपके कौन सा? अजमेर, ठीक है। पहला कौन सा? जयपुर। दूसरा कौन सा? अजमेर। तीसरा है आपके जोधपुर, कौन सा? जोधपुर। और पांच, तीसरा चौथा है आपके बीकानेर, कौन सा? बीकानेर। पहला जयपुर, अजमेर, जोधपुर और बीकानेर, और पांचवा जो है वो कौन सा है आपके? कोटा है। कौन सा है? कोटा है, ठीक है। इनमें ये जो चार हैं, ये जो चार रेलवे जोन है कौन कौन से? अजमेर, जयपुर, ठीक है, बीकानेर और जोधपुर, ये चार रेलवे जोन आपके उत्तर पश्चिम रेलवे के भाग हैं, ठीक है ना, उत्तर पश्चिम रेलवे के भाग हैं। तो यहाँ से ध्यान रखना भी पाँच रेलवे मंडल है जिनमें जयपुर, अजमेर, जोधपुर और बीकानेर मंडल जो है उत्तर पश्चिम रेलवे के अंतर्गत आते हैं। कौन कौन से? जयपुर, अजमेर, बीकानेर, जोधपुर जो है वो किसमें? उत्तर पश्चिम रेलवे में आते हैं। लेकिन जो कोटा है, कौन सा क्षेत्र आपके? कोटा जो रेलवे, कोटा जो है कौन सा? कोटा, ये जो कोटा रेलवे मंडल है ये आपके <clears throat> पश्चिम मध्य रेलवे में आता है। किसमें आता है? पश्चिम मध्य रेलवे में आता है, ठीक है, रेलवे में आता है। किसमें आता है? पश्चिम मध्य रेलवे में आता है। और जिसका मुख्यालय आपके कहाँ है? जबलपुर है। तो यहाँ से प्रश्न बन सकता है, जबलपुर एमपी के अंदर है भी पश्चिम राजस्थान में कौन सा जो रेलवे जोन है, कौन सा रेलवे मंडल उत्तर पश्चिम रेलवे में नहीं आता है? तो आपकी कौन सा है? कोटा है। कोटा किसमें आता है? पश्चिम मध्य रेलवे में आता है या पश्चिम मध्य रेलवे के अंतर्गत आता है, ठीक है। और ये आपके इसमें रेल मार्ग की प्रमुखता बात हुई। अब इसके अंदर अगर एक दो प्रश्न जो है यहाँ से बन सकते हैं वो मैं आपको यहीं पर बता देता हूँ। पहला प्रश्न, राजस्थान के दो जिलों जो है, दो जिले राजस्थान में कितने जिले? दो जिले, जहाँ पर रेल जो रेल मार्ग नहीं है, ठीक है, कौन से दो जिलों में रेल मार्ग नहीं है तो आपके ध्यान रखना, बांसवाड़ा में रेल मार्ग नहीं है एक तो, और एक किसमें नहीं है, प्रतापगढ़ में नहीं है, ठीक है। तो रेल मार्ग नहीं किस किसमें नहीं है, तो बांसवाड़ा में नहीं है और प्रतापगढ़ में नहीं है। तो राजस्थान के दो जिलों में रेल मार्ग नहीं है, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ में। और राजस्थान के पाँच जिला मुख्यालय रेल मार्ग से नहीं जुड़े हुए, पाँच जिला मुख्यालय, प्रश्न आ सकता है आपके ये, ठीक है, पाँच जिला मुख्यालय रेल मार्ग से नहीं जुड़े हुए, नहीं जुड़े हुए, पाँच जिला मुख्यालय रेल मार्ग से नहीं जुड़े हुए हैं। और वो पाँच जिला मुख्यालय जो है वो कौन-कौन से हैं, तो पाँच जिला मुख्यालय अगर बात करें कौन-कौन से हैं, तो एक तो आपके यहाँ पर है जिसका नाम है टोंक, कौन सा, टोंक। टोंक के बाद में यहाँ पर है जिसका नाम है करौली, कौन सा, करौली। करौली के बाद में ये सिरोही, सिरोही वो आबू रोड वाला ही है, ठीक है ना, क्योंकि वहाँ पर आबू में है रेल मार्ग जो है, ठीक है ना, सिरोही। और एक आपके हो ही गया बांसवाड़ा और प्रतापगढ़, ठीक है। ये जो पाँच जिला मुख्यालय हैं जो रेल मार्ग से नहीं जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो दो जिले ऐसे हैं जिनमें रेल मार्ग नहीं है, कौन कौन से, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़। और पाँच जिला मुख्यालय जो रेल मार्ग से नहीं जुड़े हुए हैं, कौन कौन से, टोंक, करौली, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा और सिरोही है। तो विद्यार्थियों आज आपके जो है <clears throat> जो रे आपके परिवहन का जो टॉपिक था वो यहाँ समाप्त होता है, ठीक है। परिवहन जो है आपके यहाँ पर क्या होता है, कंप्लीट होता है। और अब हम मिलेंगे सोमवार को अपने एक नए टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट टाइम पढ़ेंगे। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।